हाय, sabudana एक ऐसी चीज़ है जिसके खिले खिले दाने आपको मिलना बहुत ही मुश्किल है अगर आपने कुछ गलतियां कर दी तो। तो चलो आज मैं आपको बताती हूँ, हम साबूदाने की खिचड़ी बनाएंगे और इसका एक एक दाना आपको एकदम खिला हुआ मिलेगा, इसकी गारंटी मैं लेती हूँ। तो चलो साबूदाने की खिचड़ी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने sabudana लिया है और एक कटोरी मैंने ली थी और उसके मैंने पाँच घंटे के लिए भिगो दिया था। और आपका sabudana ऐसे मैश होना चाहिए। अगर ये ऐसे हो रहा है इसका मतलब आपका sabudana रेडी है। और इसकी ट्रिक ये है, नुस्खा ये है कि आपको साबूदाने को पानी से निकाल के दस से पंद्रह मिनट तक छोड़ देना है ताकि उसका सारा पानी एक छन्नी में निकल जाए। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई में एक चम्मच घी लिया है और इसके अंदर मैंने वन फोर्थ कप मूंगफली डाली है। आप अपने अकॉर्डिंग मूंगफली कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा मूंगफली ले लेना। और इसे हम भून लेंगे घी में अच्छे से। तो यहाँ पे मूंगफली भुन गई है, मैंने इन्हें निकाल दिया और सेम कढ़ाई में मैंने दो चम्मच घी फिर से डाला है और इसके अंदर मैंने एक टेबलस्पून डाला है ज़ीरा और इसे अच्छे से भुनने देंगे। अब मैंने यहाँ पे तीन ली है हरी मिर्च और इन्हें बीच में से काट लिया था और एक इंच अदरक का टुकड़ा है और इसे अच्छा अच्छा बारीक चॉप कर लिया था। और इसे हम अच्छे से तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। अदरक का अच्छे से पकना बहुत ज़रूरी है, वरना उसका कच्चापन आपको बाद में आएगा और फिर वो अच्छा टेस्ट नहीं देगा। अब मैंने यहाँ पे करी पत्ते लिए हैं और इसे मैंने धो के फिर डाला है और इसे भी मैंने एक मिनट तक पका लिया। अब मैंने इसके अंदर एक कटोरी टमाटर लिए हैं और इसे मैंने बहुत ही बारीक काटा है और इसे मैंने डाल दिया। ये करीबन मीडियम साइज़ के तीन से चार टमाटर थे और इसे मैंने अच्छे से भुनना है जब तक टमाटर एकदम अच्छे से पक नहीं जाते। हम साबूदाने की खिचड़ी में प्याज का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये व्रत की खिचड़ी है, तो व्रत में हम प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं, इसलिए मैंने प्याज नहीं डाली है। अगर आप नॉर्मल डेज़ में बना रहे हैं तो आप प्याज डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे चार से पाँच उबले हुए आलू लिए हैं और इन्हें मैंने कट कर लिया था और इसे मैं अपने टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसे ऐसे आपको मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट तक पकाना है। और ये मैंने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाला है और ये काली मिर्च डाली है। हरी मिर्च हमने पहले से डाली हुई है और वो तीखी थी, तो आप अपने अकॉर्डिंग ही काली मिर्च डालना, ज़्यादा मत डालना। लाल मिर्च का हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। और इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैंने इसके अंदर जो हमारी मूंगफली थी, हमने भुनी थी पहले, वो डाल दी है और इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
अब जो हमारा भीगा हुआ और पानी से पंद्रह से बीस मिनट पहले निकाला हुआ sabudana है उसे डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं एक एक दाना कैसे खिल के आया हुआ है। अब आपको इसे मिक्स करते हुए पंद्रह से बीस मिनट तक पकाना है, जब तक कि आपको दाने में से आर पर दिखाई ना देने लग जाए। इसका मतलब ये है कि आपका sabudana अच्छे से पक गया है। और अब मैंने इसके अंदर नींबू का रस डाला है, एक नींबू का रस है, और ये भी मदद करता है कि आपका दाना एक एक अलग अलग खिल के आए। इसे भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारे sabudana की खिचड़ी रेडी है। ट्रस्ट मी, ये बहुत सिंपल, बहुत टेस्टी और व्रत के लिए एकदम परफेक्ट चीज़ है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को दबाना मत भूलना, और कमेंट बॉक्स में बताओ कि मैं अब नेक्स्ट रेसिपी क्या बनाऊँ और आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। फिर मिलेंगे, बाय।